मैं रुपेश कुमार मिस्तर आप लोग अस्वागत करते हूं आपके अपने इस चैनल पर तो कमेंट जब देखा कि मैथमेटिक्स ओनर्स पेपर 6 का जो है कुश्चन का कमेंट आ रहा है कि उसका कुश्चन अपलब्द करवाया जाए अपने लोग का LNMU में जो एक्जामिनेशन होने वाला है 2021 में तो उसके बाद जो है सो मैथमेटिक्स ओनर्स के छातर जैसे कि मैंने इसे पहले वाले वीडियों बताया था कि संदीब जानम के छातर ने पेपर 5 का कुश्चन सेट करके दिया था क्योंकि मैं तो उस विसाय का हूँ जो मैं खुद से सेट करूंगा जिस विसाय के जो चात रहें उसी एक्सपर्ट से ना सेट करवाया जाएगा मैं खुद कर दूँगा यह बात फोरह legitimate नहीं लगता है इसलिए मैं तो स्री physics का हूं तो physics का आप लोगो बता सकता हूं या उसका solution भी proper रूप से आपको बता देता हूं लेकिन mathematics honors के लिए संदीब जी हैं उनसे मैं मदद लेता हूं जो कि मैं यह चीज़ जानता हूं और मैं आपको बोलता भी यह चीज़ बताता हूं क्योंकि मान लिजे बैसिकली आपको यह बता देना जरूरी रहता है कि मैंने मान लिजे जो है paper 6 का जो question काफी महतवपुर्न है इन questions को आप त्यार कर लिजेगा तो 75% है जो इसी में से प्रस्निसार आपको मैच करेगा तो उससे पहले मैं बता दोगी आगे मैं बढ़ हूं उससे पहले चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि आपके support का हम लोग को जरू ठीक है तो चैनल को support दें और उसके साथ चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को शेर करिए लाइक करिए और साथ में notification के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करके रहे कि ताकि मैं जैसे कोई upload करो वीडियो मैं तो जैसे पहले बता देता था थे कि वीडियो upload करूं तो उसका मैं पहला को लिए इसमें guest questions BSC part 3 honors mathematics exam 2020 यह मेरे संदी बावु हैं आज इनको खुशी से लडू इसलिए खिला रहे हैं क्योंकि इन्होंने बहुत जल्द जो है सो paper 6 का question सेट करके दे दिया अब mathematics part 2 का भी एक प्रसन सेट करवा के देंगे और part 1 का भी इनको मैंने यहां पर ल student है इसलिए इसलिए मैं इनका तहे दिल से सुक्रिया आदा करता हूं कि एकम से कम हम लोग के लिए आप लोग के लिए काफी मदद करते हैं यह तो मेरे को प्रसनुप लब्द करवाते हैं जिसे मैं आप लोग को बता पाता हूं तो इसलिए मैं इनका सुक्रिया करता हूं क कि यह आपके लिए आप लोग के लिए इतना काम करते हैं ठीक है ना तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं देखते पेपर 6 कोन-कोन से क्वेश्चन साइस इस बार परिक्षा के जिस्टिकों से काफी महत्वपुर्ण है और इस बार परिक्षा में पूचे जा सकते है पहला देखिए दिफाइन सेंटर अफे ग्रूप लेट जैड डिनोट दे सेंटर अफे ग्रूप इप जी स्लैस या जी बाई जेट जो होगा प्लोग समझ दिए का इज साइक्लिक प्रूब दाट जी इज अबेलियन अबेलियन ठीक पहला बहुत जादा इंपर्टेंट कोश्चन इसमें स्वारी पहला का ए ये बी इफ पी इज ए प्राइम नंबर एज जी इज ए नन अबेलियन ग्रूप ऑफ और पी का पावर थिरी पी क्यूब सो देट दिखाएए दे सेंटर ओफ ए ग्रूप की कैपिटल जी हैज इज एक्जेक्टली पी एलिमेंट्स यह भी सेकेंड कोश्चन देखिए इस्टेट एंड प्रूब कावचीज थियोरम फॉर ए फाइनाइट अबेलियन ग्रूप यह तो समझे बहुत ज़्याद है इसको नहीं छोड़ियेगा उसको याद या स्वरी इसको तियार करी लीजिए गा स्टार लगा दिया बाकी वैसे आपको सारा करना है लेकि थियोर स्टू है यह जो यह साइन अब देख लीजिए मुझे नहीं पता देन एक्स पावर इनवर्स एच एक्स इज आल्सो और पीस साइलो सब ग्रूप अफ जी इसमें तरीसरा कोश्चन है डिफाइन आइडियल इन ए रिंग और प्रूब दाट करनेल और करनेल हो या करनल हो औ होमो मोiciones हमो मॉर्फिस्म हो मोफिजम ओफ रिंग आर इन टो इन वैं इसेजन इन ब्रूप यह में रहें हो गया को इस वं समय विखलेट आर वर कांव यह विखलेगरels की ब्हुंत नो य और और तो फेंदील वन घस्रिए में ब्रूनिक और फा रिंदाए आ म करें लिज आ प्रूब देट ए नोट आर बराबर ए नोट आर बिलॉंस तो आर इज एन आईडियल इन आर यह हो गया अब आगे चलिए देखते हैं तो चलिए संदीब जी को लड़ू खाने दिजी हम लोग कंटिन्यू करते हैं पहले कोस्चन देखते हैं बाद मेरा संदीब जी अपना ल प्रूब फूल स्था पुरूब गया टेखते हैं चलिए नोट आर बेल इंड ए प्रिंटीप आइड आइड बाद इंड रिंग इंड इंड प्रिंसिपल आइड रिंगे पाइड आइड विश्टा इडम पांचमा काफ इंपोट्राइड विच्छाथ का एं में देडियन two sub spaces of a vector space is a sub space if one is contained in the other इसका बी देख लिजे नीचे मैंने लिख दिया यहां पर let u and w be sub space of a vector space v f bracket में then so that v बराबर u globe का sign पता ने डबलू फिर यह जस्ट यह निसान यह sign क्या बोलते इसको पता ने भी बराबर u plus w u intersection w बराबर bracket में 0 मेडिन ब्रेकेट अब पाचमा है state and प्रूब बेसल्स inequality in a finite dimensional linear product space पाचमा यह भी बाद काफी इंपोटेंट कुश्चान और यह क्वेशन यह है state and prove existence theorem यह क्यों हो गया existence theorem existence theorem for base existence का मतलब अस्तित्तो existence का मतलब अस्तित्तो for basis of finite dimensional vector यह हो गया मेरा यह तिन चार इधर हो गया एक दो तीन चार पांच question लगभव अच्छे question इधर हो गया और आप आगे चलिए और क्या questions है continue करते हैं क्योंकि लगभवागा वो 15 से 20 questions तो जरूर तैयर करके जाना है mathematics में आप देखे मैं यह बता देता हूँ कि अगर मैं दे दिया आपको दू पलस तीन बराबर पांच पढ़के जाना है तो आपको यह नहीं समझेगा ज़िए आपको दू पलस तीन ही पूछेगा इस पर एक्जामपल मैं आपको समझा रहा हूँ आपको एक्जाम में हो सकता है कि अच्छे से पढ़ पढ़ के समझा दें थाकि कोई confusion आप लोग के बीच ना बना रहे और आप लोग जो है continue इस सब चीज को समझ सके ठीक है न चलिए देख तो चलिए इसमें देखते हैं सात्मा नमर क्वेशन क्या है पहला है define a polynomial ring Rx over a ring R prove that if R is a commutative ring with unity element then so is Rx further prove that R is an integral domain then so is Rx Satma आत्मा है if F is a field and V वरावर F का पावर N consisting of all N types of elements of F then so that V is a vector space over F under coordinate wise linear operations 8 हो गया 9th find the Eisen values and Eisen vectors of a matrix A वरावर big bracket 3 4 4 minus 3 and prove that the Eisen vectors of A are linearly independent no more question that's why if x and middle bracket comma y and middle bracket are sequence in an inner product space E and x comma y belongs to E such that limit n tends to infinity x and beraber x and limit n tends to infinity y and beraber y then prove that limit x tends to infinity big bracket x and comma y and beraber x comma y यह हो गया मेरा 10 question तो चलिए हो लोग 11th question देखते हैं क्या है 11th number question 11th है if O comma G G बराबर row square where row is a prime number then prove that G is abelian 12th question define a Euclidean with an illustrative example prove that in a Euclidean ring R comma D देखिए हाँ पर U is a unit in R if du बराबर 1 if x and y are associates then dx बराबर dy ठीक 12th question 13th mother 15th question उनके द्वारा set किया गया है 15th question आप लोग प्रिपेर कर लिजेगा exam के लिए better रहेगा prove that the mapping T ratio R square उसके बाद यह arrow sign R cube defined by T x comma y बराब x plus y x minus y comma y is a linear transformation 14 have find the as an values of the matrix 2112 15 है e1 comma e2 dot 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 e n is a finite ortho normal set in an inner product space h and x any vector in h then prove that x बराबर i बराबर 1 से लेकी n तक x comma e i e i is a orthogonal to e j for each j बराबर 1 comma 2 comma n where x comma e j stands for the inner product of x and e i in h बस ये 15 questions आप लोग प्रिपेर कर लिजिए असानी से आप लोग छे question ही न solve करना रहता है जी तो 15 question कर लेंगे तो मेरे साथ sufficient है पांच question तो जरूर है इसके में 100% रहेगा ही मुझे जहां तक लगता उन्हें करेगा तो मुझे लगते हैं 5 question रहेगा एक आथ तो आप लोग खुद से भी बना सकते हैं उतना common sense आप मैं discussion करूंगा mathematics से क्योंकि बहुत सारे चात्रों का comment आ रहा है वो लोग उन्हीं का upload होने मैंने बोला ना दस दिनों के भी तर सारा upload कर दिया जाएगा बस आप लोग प्रतिक्षा करें और चैनल को गर सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो निश्ची द्रों से सब्सक्राइब को नोटिपिकेशन के लिए बेल ऐकन को प्रेस करके रख लें तो मिलते हैं अगले वीड प्रेस सब्सक्राइब